मदसौर क्रिश्यू पजबंडी के व्यापारियों ने गेहू के निर्यात पर भारत सरकार द्वारा लगाई रोक नयावादी पहुंच कर सांसत को दिया ग्यापन मदसौर कृष्यू पजमंडी के व्यापारियों ने आज एकत्रितो कर सांसर सुधर गुपता कोई ग्यापन देश के प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के नाम दिया है जिसमें मांग की गई है कि गेहू के निर्यात पर भारत सरकार द्वारा लगाई रोग खटाने अत्वा पुर्व से पोट पर माल को निर्यात की छूट देने की संबन्द में यहाँ ग्यापन दिया है भारत में अन्रदाता किसान के अथक प्रयासों से देश में गेहू की पेदावार अच्छी हुई है केंद्र सरकार ने गेहू के निर्यात करने कर निर्णे लिया जिसके कारण वियापारियों ने मंडियों में किसानों को उनकी उपज़ का भाव सरकारी खरीद के भाव से ज़्यादा दे कर खरीदा और उस माल को एक्सपोर्ट करने वालों को विक्रे किया अचानक केंदरी सरकार ने 13 मही 2022 को एक नॉटिफिकेशन द्वारा आदेश जारी कर गेहों के निर्याद को उततकाल बंद कर दिया जिसके कारण आज पुरेदेश के वियापारियों के गेहों से लेदे हजारों ट्रक कांडला वा मुंबई पोर्ट पर अनलोड होने के लिए खड़े हैं तता देश के अन्य रेलवे साइडिंग में भी रेक लोडिंग के लिए गेहों लगा हुआ है और कुछ गेहों स्थान होने के कारण गेहों खराब हो सकता है जिसका सीधा प्रभाव निर्यातक वियापारी के साथ अन्य दातक किसान पर भी पड़ेगा यापन के माध्यम से निवेदन किया है कि निर्यात पर लगाई रोख हटाई जाया थ्वा पुर्व में पोर्ट पर और ट्रांस्प व्यापारीं का कुछ सोदे हैं गेहों से रिलेटेड हैं जो अभी एक्सपोर्ट हो रहा था जोंकि गेहों का एकसपोर्ड अभी रुका हुआ है तो जिन कम्पनियों से जिन पार्ट होसे इनके सोदे थे उसyleब से इन्होन करने माल लोट करके और पोर्ट पर भेजा है तो ये एक तातकाली गुठी समझ्चा है उसके निदान के लिए मुपर के अधिकारियों से बात करके और समिक्षा करके आज बताएंगे कि क्या सीचुएशन से हमारे व्यापारी भाहियों पर क्या आसर पड़ रहा है हमारी आजना है वह जो उन्लोट हो जाए बात कर रहे हैं इसके बाद आप जिसे भी हम शांप को मिलेंगे अप से CAR Swig Anh कल ऑधालपे हैं ही मंदी अर नहीं पर मध्यपर धिस economist में को करऊे और आगे भी हम महा संह को करेंगे अगशेजीए पर अगे कि music और ये नहाँ